हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपनी यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं UP police की जो आपका एग्ज़ाम है वो होने वाला है, तो उसकी Normalisation के बारे में कि Normalisation वो कैसे होगा और किसके किसको ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, किसके नंबर बढ़ने की चांस रहेंगे और आपका यानी एग्ज़ाम कब से स्टार्ट होगा और कितनी शिफ्टों में आपका जो एग्ज़ाम है वो रहने वाला है और किन का Normalisation में नंबर है वो बढ़ेगा। तो इन सभी बातों का डिस्कशन इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर ले ताकि आपको कोई भी गवर्नमेंट जॉब आए उसकी इन्फॉर्मेशन और अपडेट है वो सबसे पहले इसी चैनल पर देखने को मिलेगी। और UP police का जो रिजल्ट आएगा तो उसकी भी अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पर देखने को मिलेगी। तो इस इस चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन की घंटी को प्रेस ज़रूर कर लेना। तो सर्वप्रथम बात करें तो आपका जो UP police का जो एग्ज़ाम है वो आपको 23 अगस्त को रहने वाला है, 24 अगस्त को रहने वाला है और 25 अगस्त को रहने वाला है और 30 अगस्त को रहने वाला है और 31 अगस्त को रहने वाला है। ठीक है, आपका जो ये टोटल जो एग्ज़ाम है 5 दिन चलेगा। ठीक है, 5 दिन चलेगा, प्रत्येक दिन आपकी 2 शिफ्ट है वो रहने वाली है। तो टोटल आपकी जो 10 शिफ्ट है वो रहने वाली है। 5 दिन आपका एग्ज़ाम चलेगा, दो प्रत्येक दिन है वो 2 शिफ्ट होंगी और टोटल आपकी जो 5 दिन एग्ज़ाम चलेगा उनमें 10 शिफ्ट है वो आपके रहने वाली हैं। तो फिर बात करें अगर जिन बच्चों का एग्ज़ाम 23 और 24 अगस्त को रहने वाला है, ठीक है, तो उनकी जो मार्किंग है यानी उनकी जो नंबर है वो एवरेज है वो और शिफ्टों की तुलना में और दिनों की तुलना में वो एवरेज कम रहने वाले हैं। ठीक है, यानी जो जिनका एग्ज़ाम 23-24 को होगा तो उनका मतलब एवरेज है नंबर है वो कम रहने वाले है, क्योंकि आप क्योंकि वो स्टार्टिंग में पेपर देंगे तो उनको मतलब पता नहीं होगा कि किस टाइप का पेपर आने वाला है। ठीक है, तो फिर जो आगे जो जितनी शिफ्टें होंगी उनमें से बच्चों को आइडिया हो जाएगा कि इसमें से इतना क्वेश्चन आ रहे हैं, इसमें से इतने क्वेश्चन आ रहे हैं, मतलब किस टाइप के क्वेश्चन है वो आ रहे हैं, तो उनको आइडिया लग जाएगा। तो जिसके कारण वो अन्य शिफ्टों की तुलना में मतलब 23-24 को जो एग्ज़ाम होगी तो उनमें मतलब एवरेज है वो कम रहने वाला है। तो नंबर बढ़ने के चांस भी उन्हीं तारीखों के ज़्यादा रहते हैं Normalisation के अंदर। ये हो भी सकता है लेकिन इसके लिए ज़्यादा मतलब फिफ्टी फिफ्टी परसेंटेज रहता है, क्योंकि क्योंकि मतलब यदि सभी शिफ्टों के पेपर एकदम डिफरेंट हो, है ना, मतलब बिल्कुल अलग हो, मतलब एक दूसरे से मिलते जुलते भी नहीं हो, मतलब अलग अलग पेपर हो, मतलब पूरी तरीके से अलग अलग हो, तब तो मतलब सबका एवरेज वैसे भी कम रहने वाला है। तो मतलब जिस तो उनमें सबका चांस रहता है कि फिफ्टी फिफ्टी नंबर बढ़ने के चांस है वो रहते हैं, मतलब प्रतिशत चांस बढ़ने के, मतलब बराबर नंबर बढ़ने के चांस रहते हैं। ठीक है, तो लेकिन और यदि मतलब जो स्टार्टिंग की दो डेज़ हैं, दो दिन हैं, तो उनमें मतलब पेपर आ रहा है और उसी के जैसे अन्य शिफ्टों में आ रहा है, तब तो देखो पहले दो दिनों की जो पेपर रहने वाला है उनका एवरेज कम रहेगा और अन्य का एवरेज है वो ज़्यादा रहेगा। तो पहले दो दिनों के अंदर जो नंबर बढ़ने के चांस है वो ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। फिर बात करें आपका यदि यदि शिफ्ट है हार्ड है इजी है, वो कैसे पता लगाएंगे। UP police के अंदर जो शिफ्ट हार्ड है इजी है वो आपके मतलब जैसे बच्चे आपके बैठे हैं, ठीक है, मतलब मतलब बच्चों ने कितने करेक्ट किए, ठीक है ना, तो बच्चों ने मतलब किस में ज़्यादा करेक्ट किए हैं, मतलब मतलब कोई शिफ्ट है उसमें यदि बच्चों ने मतलब बहुत ज़्यादा करेक्ट किए हैं तो मतलब वह उससे आइडिया लगाते हैं कि शिफ्ट है वो ईजी थी, ठीक है। और यदि बहुत सारे बच्चों ने यदि कम करेक्ट किए हैं, मतलब करेक्ट परसेंटेज है वो कम है, तो उससे उनको आइडिया लगाते हैं कि वो शिफ्ट है वो हार्ड थी। तो उसी आधार पे जो Normalisation होता है उसमें वो नंबर आपके बढ़ाते हैं, ठीक है। यदि शिफ्ट हार्ड होगी तब नंबर बढ़ने के चांस रहते हैं, और शिफ्ट है वो यदि ईजी होगी तो जो Normalisation में नंबर बढ़ने के चांस सर्वाधिक है वो कम रहते हैं, ठीक है। सर्वाधिक नंबर है वो हार्ड हार्ड शिफ्ट के अंदर ही रहते हैं, और इजी शिफ्ट आएगी तब आपके बहुत कम नंबर चांस होते हैं कि नंबर है वो बढ़ेंगे, मतलब एक दो नंबर बढ़ सकता है वो ज़रूरी है, ठीक है, मतलब वो बढ़ेगा ज़रूर, लेकिन ज़्यादा नंबर बढ़ने के चांस वो हार्ड शिफ्ट वालों के ही रहते हैं, ठीक है। फिर बात करें अगर अन्य जो यानी जो यानी पच्चीस है आपका और तीस है और इकतीस है, ठीक है, यदि इनका पेपर है वो इन जैसा ही आया तो इनका मतलब है एवरेज है वो ज़्यादा रहेगा और इनका एवरेज है वो कम रहेगा। और यदि मतलब पाँचों दिनों ही शिफ्ट के जितने भी एग्ज़ाम होंगे तो उनमें यदि डिफरेंट डिफरेंट आया तब सबका एवरेज है वो लगभग बराबर रहेगा और सभी के नंबर है वो बराबर बढ़ने के चांस रहते हैं, ठीक है। तो यही कारण है कि शिफ्ट का मतलब है Normalisation में किस प्रकार नंबर बढ़ते हैं। यदि मतलब बच्चों का जो एवरेज जो करेक्ट परसेंटेज है वो यदि ज़्यादा है तो तो इजी शिफ्ट माना जाएगा, और यदि करेक्ट जो जितने बच्चों का करेक्ट परसेंटेज है मतलब प्रश्न करेक्ट करने का जो परसेंटेज है वो यदि कम है तब नॉर्मलाइज जो शिफ्ट होगी वो हार्ड मानी जाएगी, ठीक है। तो इसी आधार पर वो Normalisation होता है। शिफ्ट हार्ड है तो उसके नंबर बढ़ने के चांस ज़्यादा रहते हैं और इजी है तो शिफ्ट के नंबर बढ़ने के चांस वो कम रहते हैं। फिर यदि बात करें नेक्स्ट बात करें अगर एक्यूरेसी की, क्योंकि बहुत सारे आपको ऐसे वीडियो मिल जाएंगे कि Normalisation वो एक्यूरेसी पे डिपेंड करता है, तो इसके बारे में बात करेंगे। तो आपका जो यानी नवंबर दिसंबर नवंबर के अंदर जो नवंबर दिसंबर 2023 के अंदर आपका जो यानी Normalisation को लेकर एक करेक्शन हुआ था कि उसमें पहले तो क्या था कि उससे पहले तो था कि एक्यूरेसी पर है वो Normalisation डिपेंड करता है, यानी बच्चे ने कितने करेक्ट किए, करेक्ट परसेंटेज है वो, यानी एक्यूरेसी कितनी है उसकी, मतलब सही करने का जो परसेंटेज होता है वो कितना है, उस पर Normalisation डिपेंड करता था। लेकिन अब है एक्यूरेसी पर डिपेंड वो नहीं करता है, ठीक है। वो आपकी शिफ्ट पे डिपेंड करता है, शिफ्ट हार्ड थी इजी थी उस पर डिपेंड करता है कि Normalisation में कितने नंबर बढ़ने चाहिए। और अब एक्यूरेसी पर वो आपका जो Normalisation है वो डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। तो वो कोई भी हो, चाहे एसएससी हो, चाहे UP police हो, चाहे मतलब कोई भी हो, लेकिन अब है वो Normalisation है वो शिफ्ट पे डिपेंड करता है, न कि एक्यूरेसी पे। तो आपको जहाँ भी एक्यूरेसी का वीडियो मिले तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एक्यूरेसी पर Normalisation डिपेंड ही नहीं करता है, ठीक है। तो इसलिए आपका जो Normalisation है वो सिर्फ शिफ्ट पर ही डिपेंड करता है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर लें ताकि UP police का रिजल्ट जब भी आए तो उसकी अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पर देखने को मिलेगी। और आप हमारे जितने भी ऑफिशियल पेज हैं, टेलीग्राम हैं, उनको भी ज्वाइन ज़रूर कर लें ताकि आपको अपडेट हो वो मिलती रहें। और यदि कोई कन्फ्यूजन हो तो हम हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हमारे जितने भी ऑफिशियल पेज हैं उनकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको देखने को मिल जाएगी, तो आप वहाँ से जाकर हमें ज्वाइन कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस ज़रूर कर लें। Thank you and जय हिंद।